हेलो बच्चों, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 5.3 का क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं क्या है। How many terms of the AP 9, 17, 25 up to so on must be taken to give a sum of 636। हमें एक एपी सीरीज दे रखी है और हमसे पूछा है कि इस एपी सीरीज की कितनी टर्म को यूज करें कि उनका सम 636 हो जाए। तो कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। सॉल्यूशन बिल्कुल इजी होगा हमारा। ध्यान से देखो, एपी जो गिवन है बच्चों वो क्या गिवन है हमें, 9, 17, 25 अप टू सो ऑन। और हमें सम कितना चाहिए, S N is equal to चाहिए मुझे 636 होना चाहिए। एन की वैल्यू हमें निकालनी है कि इसकी कितने टर्म्स हम यूज करें। यहां पे देखो ए की वैल्यू हमें क्या गिवन है 9, कॉमन डिफरेंस क्या है 17 minus 9, second term minus first term करेंगे, 17 माइनस 9 कितना आ गया, 8 आ गया। अब सिंपल से हमने काम करना है, सम का फॉर्मूला लगाना है। S N is equal to क्या होता है, N by two into two A plus N minus one into D. अब बच्चे कमेंट करके पूछते हैं सर हमें कैसे पता चला ये फॉर्मूला लगेगा, दूसरे वाला सम का formula S N is equal to N by two into A plus L वाला क्यों नहीं लगाया। बच्चों यहां पे लास्ट टर्म हमें नहीं पता है तो that's why हमने वो फॉर्मूला यूज नहीं किया है। ठीक है, कंसेप्ट के साथ पढ़ेंगे Nexa Classes पे, रटना नहीं है किसी भी चीज को। ठीक है, अब यहां पे सम देखो बच्चों कितना होना चाहिए 636। एन की वैल्यू हमने निकालनी है N by two into two multiply A की वैल्यू हमारे पास है 9 प्लस में N minus one into common difference है हमारा 8। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहां पे क्या आ गया 636 is equal to N by two into nine two जा क्या हो गया 18 प्लस में 8 की मल्टीप्लाई करो eight N minus eight. Six thirty six equal to N by two into eighteen में से 8 गया 10 प्लस में एट एन। अब इसकी मल्टीप्लाई करो, इजी हो जाएगा। 636 is equal to N by two की 10 से मल्टीप्लाई करो, N by two multiply 10 plus में फिर इससे होगी N by two multiply eight N, two four जा एट, टू फाइव जा टेन। तो क्या आ गया यहाँ पे 636 is equal to 5 की एन से मल्टीप्लाई फाइव एन प्लस में एन की फोर एन से multiply four N square. Clear है। 636 को लेफ्ट साइड ले जाओ और राइट साइड, तो क्या इक्वेशन बन जाएगी फोर एन स्क्वायर प्लस का five N minus six thirty six equal to zero. ये इक्वेशन मेरे पास आ गई। अब हमें क्या करना है, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को फैक्टराइज करना है। हमें ऐसे फैक्टर निकालने हैं, मल्टीप्लाई करें तो 636 आए और ऐड सब्ट्रैक्ट करें तो 5 आए। तो 5 का डिफरेंस के फैक्टर लेने हैं, तो ये हमारे फैक्टर आएंगे यहाँ पे 53 और 48।
53 और 48। यहाँ पे 636 की हम पहले 4 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो हमारी रफ इक्वेशन क्या बनेगी बच्चों, यहाँ पे n square plus five n minus six thirty six की 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू फाइव डबल फोर। ऐसे फैक्टर होने चाहिए, इनकी मल्टीप्लाई करें तो टू फाइव डबल फोर आए, ऐड सब्ट्रैक्ट करें तो 5 आए, तो 53 और 48 हो गए। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास, फोर एन स्क्वायर प्लस का फिफ्टी थ्री एन माइनस का फोर्टी एट एन और माइनस का six thirty six equal to zero. ये फैक्टराइज होगी। पहली टू टर्म से कॉमन कुछ आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो हम एन कॉमन ले लेंगे, अंदर बच गया फोर एन प्लस फिफ्टी थ्री। यहां से कॉमन क्या आ गया, माइनस का फोर्टी एट, फोर्टी एट कॉमन नहीं आएगा, माइनस का ट्वेल्व आएगा, ट्वेल्व के मल्टीपल हैं दोनों, ट्वेल्व फोर जा फोर एन प्लस में फिफ्टी थ्री। तो यहां पे एक तो फैक्टर आ गया एन माइनस ट्वेल्व और दूसरा फैक्टर आ गया four n plus fifty three is equal to zero. तो इनको इक्वल टू जीरो पुट करेंगे, n minus twelve equal to zero और four n plus five n और फिफ्टी थ्री इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से एन इज इक्वल टू ट्वेल्व आ गया बच्चों, और यहाँ से एन इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, फिफ्टी थ्री राइट जाएगा, माइनस का फिफ्टी थ्री बाई फोर। अब एन की वैल्यू नेगेटिव तो हो नहीं सकती, तो इसको क्या कर देंगे हम, नेग्लेक्ट। तो एन इज इक्वल टू क्या आ गया हमारा, ट्वेल्व। तो ट्वेल्व टर्म का सम जो होगा वो सिक्स थर्टी सिक्स होगा। This is the answer. Clear है? कोई दिक्कत लगे तो स्क्रीनशॉट आप मुझे शेयर करेंगे, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा, बेफिक्र रहिए। कोई भी दिक्कत हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you students for watching Nexa classes video.